Hello student, concept and solution में आपका वेलकम है। आइए इस वीडियो में इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। इसके पहले वीडियो में हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए सीखे थे, अब हम लोग यूजुअल फॉर्म में सीखेंगे। क्वेश्चन है first number three point four seven into ten to power five. तो इसको हम लोग यूजुअल फॉर्म में कैसे लिखेंगे, देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका हो गया, गिवन क्या है three point four seven into ten to power five, ठीक है, ये दिया हुआ है, इसको आपको यूजुअल फॉर्म में लिखना है। तो देखिए थ्री पॉइंट सेवन फोर है तो डेसिमल हटाएंगे तो कितना लिखेंगे, थ्री सेवेंटी फोर बाई कितना डेसिमल पार्ट हटाएंगे तो नीचे कितना हो जाएगा, टू जीरो हो जाएगा, into ten to power five, ठीक है। यहाँ से टू जीरो इसमें और इसमें फाइव है तो टू जीरो फाइव के साथ कट गया, तो सिंपल कितना हो गया three seven four into ten to power three. तो इक्वल टू इसको ऐसे लिख सकते हैं three four three seven four zero zero, ये आपका यूजुअल फॉर्म में हो गया। ओके, सेकेंड नंबर क्या दिया हुआ है six point nine one two into ten to power eight, इसको भी उसी तरह लिखेंगे six nine one two, decimal हटाएंगे तो वन टू थ्री हो जाएगा, वन टू थ्री जीरो दे देंगे into ten to power eight, ठीक है। यहाँ से थ्री जीरो इसमें एट है, थ्री जीरो कट गया तो कितना हो गया six nine one two into ten to power कितना हो गया सिंपल फाइव। इसको ऐसे लिख सकते three nine one two one two three four five, पाँच जीरो दे दिए, ये आपका आंसर हो गया। तीसरा नंबर आपका two point zero zero six into ten to power minus six, देखिए निगेटिव में है तो सबसे पहले टू जीरो जीरो कितना है वन टू थ्री किए तो नीचे कितना हो गया वन टू थ्री डेसिमल हो गया, और निगेटिव है तो निगेटिव मीन्स क्या होता है आपका पता होना चाहिए कि ये निगेटिव जो होगा और नीचे आके क्या होगा ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो टेन टू पावर सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल नीचे जीरो कितना हो गया टेन टू पावर सिक्स और थ्री, थ्री नाइन हो गया। तो आप ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ डेसिमल आपको किधर इधर हो जाएगा, बहुत छोटा नंबर बन जाएगा, तो वन टू थ्री फोर और फोर गो हो गया, पाँच जीरो और चाहिए तो एक दो तीन चार पाँच और टू जीरो जीरो सिक्स ये दे दिए, और इसके सबसे आगे डेसिमल लग गया। आगे यहाँ पे जीरो दे भी सकते हैं नहीं भी सकते हैं, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ नंबर में क्या है आपका दिया हुआ है one point ten to power minus two, ठीक है। इसको भी आप ऐसे लिखेंगे तो एटीन बाई कितना हो गया एटीन बाई टेन और टेन टू माइनस टू है तो नीचे आपको टेन टू पावर प्लस में हो जाएगा, तो टोटल कितना हो गया? एटीन बाई टेन पे पावर थ्री हो जाएगा। तो थ्री टू डिजिट तो दिया हुआ है तो एक और डिजिट दे के हम ऐसे करेंगे और डेसिमल दे देंगे, ठीक है। और यहाँ पर भी आप जीरो दे देंगे तो डेसिमल जीरो वन एट हो जाएगा आपका इसका आंसर। तो आपका यह यूजुअल फॉर्म में हो गया, standard to usual form. I hope इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। Thank you.